प्रस्तुत है कार्यक्रम Kisan Ki Baat.
ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक है कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना।
मिलेगा पेंशन का सहारा, कृषक ना होगा बेसहारा, जुड़ेगा खुशियों से नाता, कटेगा सुख से बुढ़ापा, सुरक्षित होगा अन्नदाता, सुरक्षित होगा अन्नदाता।
प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना से लघु सीमांत किसानों का भविष्य होगा सुरक्षित।
और साठ वर्ष की आयु से तीन हजार रूपए मासिक पेंशन होगी सुनिश्चित।
पचपन रुपए से दो सौ रुपए की मासिक किश्त देकर प्रवेश कर सकते हैं अठारह से चालीस वर्ष तक के किसान।
इस अंशदायक योजना में सरकार देगी बराबर का योगदान।
सभी किसान भाई बहन इस योजना के लाभ के लिए जन सेवा केंद्र में जाएं।
और अपना निशुल्क नामांकन कराएं।
प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना, अन्नदाता के परिश्रम को संबल, पेंशन से सुरक्षित उनका कर। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी।
स्वागत है आप सभी का, नमस्कार। सबसे पहले अभिवादन करना चाहूंगा, मैं रजत और मेरे साथ हैं
मैं हूं रजनी और आप सभी को हमारा नमस्कार।
रजनी। बहुत ही खूबसूरत दिन है आज, बहुत ही देख रहे हैं हम, काफी मनोरम दृश्य है, धूप भी खिली है और लोगों के स्वेटर भी मैं देख रहा हूँ निकल आए हैं और किसान भी इस वक्त पूरी जूझ के साथ, पूरी सूझबूझ के साथ हमारे कार्यक्रम के साथ जुड़े हैं।
जी रजत जी, जी जी जी
जो हमारे बागवानी से जुड़े हुए गृहस्थ मित्र हैं वो भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं।
जी
आप सभी का स्वागत है। आप नहीं जुड़े हैं तो जल्दी से अपने रेडियो सेट्स के नजदीक आ जाइए। कार्यक्रम Kisan Ki Baat में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। हर बार की तरह आज भी एक विषय है, आज भी नई सोच को दर्शाता हमारे पास एक टॉपिक है जो कहीं ना कहीं आपकी उन्मुक्त खेती को प्रोत्साहित करने के लिए है और वो जुझारूपन जो आप खेती में दिखाते हैं, फसलों के बीच दिखाते हैं, उसको बनाए रखने के लिए।
जी जी। और रजत जी, सबसे महत्वपूर्ण बात तो ये भी है यहाँ पर कि जो हमारे किसान भाई हैं उन्हें तो मैं किसी वैज्ञानिक से कम नहीं मानती, क्योंकि वो अपनी पूरी खेती कुछ तकनीकों, कुछ अनुमानों के हिसाब से ही करते हैं।
जी बिल्कुल, बिल्कुल
ऐसे में देखा जाए तो अगर उनको इन जो उनके जो ज्ञान और कौशल को अगर सही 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 दिशा मिल जाए तो क्या कहने।
बिल्कुल आपने ठीक कहा। और इस सही दिशा और मार्गदर्शन के लिए हम कोशिश करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी, ज्यादा से ज्यादा वैज्ञानिक अनुसंधान से जुड़ी हुई बातें हम उन तक इस कार्यक्रम के जरिए पहुंचाएं, तभी हमारा उद्देश्य भी सार्थक होता है। हम स्वागत करना चाहेंगे डॉक्टर नफ़ीश अहमद का। आप प्रधान वैज्ञानिक हैं, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान में आप प्रचार एवं प्रसार देखते हैं वहां पर। और बता दूं कि आज जो हमारा विषय है रजनी, वो भी बड़ा ज्वलंत विषय है।
जी,
इस पर भी कई बार हम कोशिश करते हैं कि इससे ही रिलेट करने की कोशिश करें अपने बाकी विषयों को, लेकिन आज ये खुद में अपने आप में एक विषय है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
और विषय है जो आज का टॉपिक है जिस पर आप बात कर सकते हैं, वो है भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान द्वारा किसानों के लिए प्रचार और प्रशिक्षण सुविधाएं।
बिल्कुल। और ये जो महत्वपूर्ण आप आज का जो टॉपिक है रजत जी, इसके लिए सबसे ज़रूरी है कि जो हमारे किसान भाई हैं वो इस कार्यक्रम से जुड़े, ताकि वो जान सकें कि इसके कितने आयाम हैं और वो उससे किस तरह के तरीके से जुड़ सकते हैं। तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम अपना फ़ोन नंबर सबसे पहले बता दें कार्यक्रम की शुरुआत में ही।
जी
तो हमारा फ़ोन नंबर है दो तीन चार दो एक छः शून्य आठ और दिल्ली के बाहर के श्रोता एस टी डी कोड लगाना ना भूलें शून्य एक एक। और साथ ही हाँ जी जी जी
मैं आपको बता दूं रजनी, two three four two one six zero eight तो ये रजनी ने बताया ही, इसके अलावा two three four two one zero eight one, दो तीन चार दो एक शून्य आठ एक भी आज हमारे पास उपलब्ध है। तो आप इन दोनों नंबर्स में से किसी पर भी हमारे विषय विशेषज्ञ से जानकारी ले सकते हैं, अपनी जागरूकता तृप्त कर सकते हैं। तो कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। डॉक्टर साहब, एक बार पुनः आपका अभिवादन करना चाहूंगा, नमस्ते करना चाहूंगा अपने तमाम श्रोता मित्रों के माध्यम से और इस कार्यक्रम की तरफ से। जब हम बात करते हैं प्रचार और प्रशिक्षण की सर, तो इसके अपने बहुत सारे आयाम हैं। हम चर्चा कर रहे थे थोड़ी देर पहले आपसे, तब भी मैंने कहा था कि ये अपने आप में एक बहुरंगी वृक्ष है जिसकी कई शाखाएं हो सकती हैं। तो सबसे पहले इसकी मूलभूत आवश्यकता क्या होती है कृषि के संदर्भ में?
धन्यवाद। आप सभी किसान भाई बहनों का अभिवादन। और आज के इस विषय पे, जो कि बड़ा महत्वपूर्ण विषय है, हम सभी जानते हैं कि पूसा जो हमारा भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान है, जिसे हम पूसा के नाम से विख्यात है, इस संस्थान द्वारा बहुत सारी तकनीकें, उन्नत किस्म के तकनीकें, उन्नत किस्म के फसलों के बीज और तरह तरह की प्रौद्योगिकियों का विकास निरंतर किया जाता रहा है। परंतु सबसे महत्वपूर्ण ये है कि यदि इन ये जो तकनीकें हमारी विकसित की जा रही हैं, यदि ये किसानों तक नहीं पहुंचेंगी तो इसका लाभ जो असली जो हमारा जो टारगेट है किसान, उन तक नहीं पहुंच पाएगा।
जी जी
इसलिए इस इस नाते से जो प्रसार एवं प्रचार एवं प्रसार के जो माध्यम हैं वो बहुत ही बहुत ही आवश्यक है और उनका प्रभावी होना भी बहुत आवश्यक है, ताकि वो सुचारू रूप से किसानों तक इस ऐसी तकनीकें, ऐसी उन्नत किस्मों की जानकारी उन तक पहुंचाई जा सके।
जी
लगता है हमारे साथ श्रोता मित्र भी कुछ जुड़ना चाह रहे हैं, लेकिन डॉक्टर साहब ये आपने बताया कि प्रचार और प्रशिक्षण की इसमें ज़रूरत पड़ती है, प्रचार की अभी हमने बात की, तो किन खास क्षेत्रों को आप देखते हैं जब हम प्रशिक्षण की बात करते हैं? आज टेक्नोलॉजी जैसे जैसे व्यापक रूप ले रही है, जितना ज़्यादा विस्तार लेती जा रही है, लगता है कि ट्रेनिंग की ज़रूरत है। लेकिन आप अपने अनुसंधान क्षेत्र की अगर बात करें, क्योंकि आप पूसा संस्थान से हैं, तो पूसा के दायरे में क्या क्या फिलहाल आता है अभी हम अगर हम इस पर ही फोकस करें तो?
जी हाँ, हमारे जो संस्थान भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान पूसा नई दिल्ली के द्वारा जो हमारी जो विकसित तकनीकियां हैं उनमें प्रमुख रूप से मैं ये बताना चाहूँगा कि जो हमारी उन्नत किस्म की प्रोडक्शन तकनीकें जिनमें बासमती धान की है और इसके अतिरिक्त गेहूं की उन्नत किस्में हैं, दलहन तिलहन की अनेक किस्में हैं, तो इनके उत्पादन तकनीकों पे जो जानकारी और प्रशिक्षण किसानों को दिया जा सकता है और बल्कि दिया जा रहा है और काफ़ी किसान इससे लाभान्वित होते रहे हैं। साथ में अनेक तकनीकें हैं जो संस्थान द्वारा विकसित की गई हैं, जिनमें प्रमुख रूप से जीवाणु खाद है, जैसे बायोफर्टिलाइज़र है, और मृदा के बारे में मृदा स्वस्थ मृदा का किस तरह से अपनी मृदा को स्वस्थ बनाएं एवं उसमें सही मात्रा में उर्वरक का उपयोग करें। साथ में हमारे संस्थान द्वारा अनेक अनेक दूसरी भी तकनीकें जो उपलब्ध कराई जा रही हैं उनके बारे में हम किसानों को प्रशिक्षण देते रहे हैं और कृषक प्रशिक्षण पा सकते हैं।
जी डॉक्टर साहब, जो कृषि विश्वविद्यालय हैं, अगर मैं उनको भी एक चैप्टर के तौर पर यहाँ जोड़ता हूँ, क्योंकि आप अनुसंधान रिलेटेड चीज़ें करते हैं, अनुसंधान से ताल्लुक रखती हैं आपकी चीज़ें। खैर मैं अपना प्रश्न बाद में पूछता हूँ, एक श्रोता मित्र जुड़े हैं हमारे साथ। हेलो
हेलो,
जी, आपका स्वागत है, अपना नाम बताइए और कहाँ से आप जुड़े हैं ये बताइएगा।
मैं राजेंद्र बोल रहा हूँ जी, और जिला गाजियाबाद का आबिदपुर गांव मानकी है।
जी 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 राजेंद्र जी, स्वागत है आपका, पूछिए अपना प्रश्न पूछिए।
ये है जी, अब तो गेहूं लगा रखा, आज तेरह दिन हो गए, तो इसमें पानी कब लगाया जाए?
जी डॉक्टर साहब, ये इन्होंने गेहूं से संबंधित पूछा है। आ, वैसे मैं आपको बता दूं कि आज हम बात कर रहे हैं प्रशिक्षण और प्रचार सुविधाओं पर जो पूसा संस्थान की तरफ से आती हैं, पर डॉक्टर साहब इन्होंने अब गेहूं के बारे में पूछा कि इसमें पानी कब डालें।
सबसे प्रथम जो पानी का जो है सिंचाई जो है वो इक्कीस दिन के बाद जो क्रिटिकल अवस्था आती है उसमें दिया जाता है, देना जरूरी होता है। और उसके बाद जो बाकी जो है पानी का जो है सिंचाई वो आवश्यकता अनुसार लगभग एक महीने के अंतराल पे हो सकती है।
जी। एक और श्रोता मित्र हमारे साथ जुड़े हैं। हेलो जी, नमस्कार, स्वागत है आपका।
हेलो
अपना नाम बताइए और कहाँ से बोल रहे हैं?
जी, मैं रवि सोनीपत से बात कर रहा हूँ। नमस्कार डॉक्टर साहब।
आ,
नमस्कार जी।
सर मेरा ये सवाल है सर, जैसे कि हमारी जो धरती होती है सर, पोषक तत्वों की कोई कमी होती है ये, तो इसके मतलब कैसे पता चलेगा? और नंबर वन एक वाला एक बात और है कि ट्रेनिंग की जो बात कर रहे हैं ये कहाँ पर मिलेगी सर?
आपने दो प्रश्न पूछे हैं।
जी।
तो जो आपने पहला प्रश्न है आपका कि किस कैसे मिट्टी के अंदर पोषक तत्व के बारे में जानकारी करना, इसके लिए आवश्यक ये है कि आप अपने खेत की मिट्टी की जांच अवश्य करा लें। जांच कराने के बाद ही पोषक तत्वों की अवस्था स्थिति का पता चल पाता है। यदि हमारे जो मुख्य पोषक तत्व हैं नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम, यदि इनमें किसी की भी मात्रा कम होती है या अधिक होती है, उसी के अनुसार आपको जो है अपने खेत में उर्वरक डालने की अनुशंसा की जाती है। साथ ही में कुछ सूक्ष्म पोषक तत्व भी होते हैं जिनका भी बहुत महत्व होता है खेती में और पौधों के लिए, तो उसके लिए भी ये हमारे जो सॉइल टेस्ट होते हैं, भूमि परीक्षण, मिट्टी परीक्षण, इसके द्वारा इसका आकलन हो जाता है और आवश्यक तत्वों को डालने की अनुशंसा बता दी जाती है, रिकमेंडेशन कर दी जाती है। दूसरी बात आपने पूछी है कि इसकी प्रशिक्षण कहाँ से होता है, तो प्रशिक्षण के बारे में देखिए आप जो है प्रशिक्षण आमतौर पे जो कृषि विभाग है उनके द्वारा भी दिया जाता है और आपको यदि पता नहीं भी है तो मैं बता सकता हूं कि हर एक ज़िले में कृषि विज्ञान केंद्र होते हैं। तो कृषि विज्ञान केंद्र हमारे कृषि के कृषि में आपके ज़िले में जो जो भी कृषि विज्ञान केंद्र हैं उनका प्रमुख रूप से ये काम होता है कि किसानों को प्रशिक्षण दिया जाए और अनेक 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 अन्य विषयों पे जो खेती से जुड़े होते हैं उन पे प्रशिक्षण ये देते हैं, उनके उनसे आप संपर्क साध सकते हैं। धन्यवाद।
डॉक्टर साहब, ये बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न था जो इन्होंने पूछा और इन्होंने दो सवाल जुड़े हुए पूछे। यहाँ से एक सवाल निकल कर आता है, हम अक्सर खेती में आर्टिफिशियल टेक्नोलॉजी की बात करते हैं। आजकल रोबोटिक्स टेक्नोलॉजी खेती में घर कर गई है और ज़रूरत है इसके प्रचार प्रसार की भी। आपको आप कितना, क्योंकि आप पूसा संस्थान से जुड़े हैं, अनुसंधान से जुड़े हैं, प्रशिक्षण कार्यक्रमों से उनके जुड़े हुए हैं, तो क्या खास आपके पास इस तरह की योजना रहती है अब के लिए भी और आने वाले मुस्तकबिल को भी अगर हम ध्यान में रखें कि रोबोटिक्स टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जानकारी या प्रशिक्षण हम अपने किसानों को प्रोवाइड करा सकें?
आज के समय में जो आपने बात की है रोबोटिक्स की, तो जो कृषि में ऑटोमेशन का बहुत अधिक उपयोग किया जा रहा है। तो जो हमारी ऑटोमेशन है या मैकेनाइजेशन है, या अभियंत्रीकरण जो है खेती का, वो एक आवश्यक अंग हो गया है खेती को आगे ले जाने का और विकास करने का। तो इस संदर्भ में मैं ये कहना चाहूँगा कि किसानों को आ, जो अनेक अभियांत्रिकी से जुड़े हुए खेती में मशीनें हैं, बहुत सारे यंत्र हैं, बहुत सारे टूल्स होते हैं, तो इनके बारे में जानकारी किसानों को कम होती है। इसके लिए आवश्यक ये है कि हमारे किसान भाई कृषि विज्ञान केंद्र से भी संपर्क करें और जैसे मेरा संस्थान है, हमारे यहाँ भी इनको पूरी जानकारी दे दी जाती है कि कौन कौन से नई नई जो है मशीनें मशीनें यंत्र जो खेती के लिए उपयोगी होते हैं, वो उनको उनको उसके बारे में बताया जाता है। इसमें प्रमुख रूप से जो कहने की बात है, यदि हम ऑटोमेशन की बात करें या, या अभियंत्रीकरण की बात करेंगे तो इसके लिए प्रमुख रूप से जो अनेक किस्म के जो है जुताई करने के लिए यंत्र आते हैं, अनेक किस्म के हार्वेस्टर यानी कि फसलों के कटाई के लिए यंत्र आते हैं, निराई गुड़ाई के लिए बहुत सारे यंत्र उपलब्ध होते हैं, तो जो उनके लिए आवश्यक हो उनका उपयोग करें। रही बात रोबोटिक्स की, तो आज के टाइम में सभी लोगों के को ये ड्रोन के बारे में बहुत ज्ञान हो रहा है और जगह जगह पे इसका प्रचार एवं प्रसार किया जा रहा है, परंतु ये अभी बहुत ही आरंभिक स्थिति है इसकी, और धीरे धीरे इसका जैसे जैसे उपयोग बढ़ेगा तो किसानों को भी इसके बारे में और इसकी इसकी उपलब्धता, इसकी जो है कितने फायदे हैं, इसके बारे में भी उन्हें पता चल जाएगा।
जी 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 जी।
हालांकि ये आने वाले समय की एक आवश्यकता बन पड़ेगी।
तो डॉक्टर साहब, बात हो रही है यहाँ पर प्रचार प्रसार की, और जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे जो ज़्यादातर किसान जो हैं वो उनका एक सात से आठ प्रतिशत का जो तबका है वही इन तकनीकों के बारे में बेहतर जान रहा है और उन्नत कृषि कर पा रहा है। लेकिन जब बात होती है ऐसे किसानों की जो छोटे हैं, मंझोले हैं और जिनमें शिक्षा की भी कमी है, तो ऐसे में ये संस्थान प्रचार प्रसार के लिए किन माध्यमों का उपयोग करता है?
पूसा संस्थान के द्वारा बहुत कई सारे कृषि प्रचार प्रसार के माध्यम का उपयोग किया जाता है। तो प्रमुख रूप से मैं बताना चाहूँगा कि यदि किसानों को एक जगह पे बहुत सारी तकनीकें उपलब्ध हो जाए, कम समय में उन्हें इसका लाभ मिल जाए, तो इसके लिए एक पूसा कृषि विज्ञान मेला लगाया जाता है, जो कि प्रतिवर्ष मार्च के लगभग प्रथम सप्ताह में लगाया जाता है। तो किसान भाई इसमें अवश्य आएं और इस मेले का लाभ उठाएं। इस मेले की प्रमुख विशेषता ये होती है कि इसमें उन्नत फसलों के उन्नत किस्म के बीज भी उपलब्ध होते हैं, जिनकी बहुत मात्रा में किसान इसको यहाँ से खरीद सकते हैं और खरीद करके अपनी खेती को उन्नत बना सकते हैं। साथ में जीवंत प्रदर्शन, क्षेत्र प्रदर्शन, लाइव डिमॉन्स्ट्रेशन भी किए जाते हैं, जिससे नई नई तकनीकों के का प्रदर्शन हो पाता है और उसको साक्षात रूप से वो उसको देख सकते हैं और समझ सकते हैं।
जी जी
साथ ही में उनके लिए तकनीकी सत्र और किसान गोष्ठी का आयोजन भी किया जाता है, ताकि विषय खेती से जुड़े विषय अनेक विषयों पे उनकी जा, जानकारी को बढ़ाया जा सके और उनकी खेती को सुदृढ़ बनाया जा सके।
जी
साथ में जो है पूसा संस्थान द्वारा अपने जो है कई सारे मेले और एग्जीबिशन में जो देश के अलग अलग कोने में होते हैं, अपनी तकनीकों के प्रचार प्रसार के लिए वहां भी अपनी जो है एग्जीबिशन अपनी, अपनी तकनीकों का एग्जीबिशन लगाया जाता है, प्रदर्शन किया जाता है। और साथ में पूसा संस्थान द्वारा सरकारी एवं गैर सरकारी संगठनों द्वारा प्रायोजित प्रशिक्षण सुविधाएं उपलब्ध की जाती हैं, जो कि किसान इसका भी लाभ उठा सकते हैं।
जी जी जी
साथ में यदि आ, आ, मैं एक और चीज बताना चाहूंगा कि पूसा संस्थान में एकल खिड़की प्रणाली के तहत कृषि प्रौद्योगिकी सूचना केंद्र, यानी जिसको एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी इंफॉर्मेशन सेंटर कहते हैं, वो प्रमुख रूप से वो हमारा एक केंद्र होता है जो कि किसानों की सारे तरह की जरूरत को पूरा करता है।
जी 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 जी
जो किसान भाई या बहनें हमारे जो कृषि प्रौद्योगिकी सूचना केंद्र में आते हैं, उन्हें वन स्टॉप सोल्यूशन, यानी एक ही जगह पे सारी तरह की उनकी समस्याओं का हल किया जाता है, जिसमें प्रमुख रूप से कृषि सलाहकार सलाह सेवा है, साथ में जो है कई सारी फसलों की उन्नत किस्म के बीज उपलब्ध होते हैं और वहां से किसान भाई कृषि से जुड़ी पत्र पत्रिकाएं भी ले सकते हैं, जो कि उनके लिए बहुत ही उपयोगी होती है, जिनमें प्रसार दूत जो है वहाँ का एक बड़ा अच्छा अंक है, जो है पत, पत्रिका वहाँ से छपती है, जो कि हर एक तिमाही ये पत्रिका होती है।
जी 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 जी
किसान भाई बहन इसको अस्सी रुपया सालाना दे करके मंगवा भी सकते हैं, सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।
जी
साथ में अनेक और भी पत्र पत्रिकाएं उपलब्ध होती हैं जिनको वो वहां से खरीद भी सकते हैं।
जी
तो ये जो हमारा कृषि प्रौद्योगिकी सूचना केंद्र है, इसके माध्यम से किसानों को अनेक प्रचार प्रसार की सुविधाएं मुहैया कराई जाती हैं। और साथ में मैं बताना चाहूंगा, यदि आ, किसान भाई के पास लिखने का हो तो वो कुछ लिख भी सकते हैं। हमारी कुछ प्रमुख कुछ जरूरी जो हमारे टोल फ्री नंबर हैं उनका उपयोग कर सकते हैं, जिसमें हमारा एग्रीकॉम टोल फ्री नंबर जो है वो आप लिखें एक आठ शून्य शून्य एक एक आठ नौ आठ नौ। ये हमारी टोल फ्री, यानी इस पे किसी प्रकार का आपका आ, पैसा नहीं लगता है, ये फ्री सेवा होती है।
चार्जेस नहीं लगेंगे। जी जी।
तो इसका इस्तेमाल करके किसी भी तरह की तकनीकी जानकारी, कृषि संबंधित समस्याओं का निवारण आप इस पे पूछ सकते हैं। साथ में हमारा किसान कॉल सेंटर भी होता है, उस पे भी यदि आप चाहें तो बात कर सकते हैं, जिसका नंबर है एक आठ शून्य शून्य एक आठ जीरो और एक पाँच पाँच एक। तो ये कुछ मैंने आपको वहाँ के जो ज़रूरी सूचना सेवा से संबंधित नंबर हैं ये आपको मुहैया कराया,
जी हम्म
जी
जिससे आप इस तरह तरह की जानकारी पूसा के द्वारा ले ले सकते
जी ले सकते हैं।
ले सकते हैं।
हैं।
एक श्रोता मित्र हमारे साथ जुड़े हैं, आइए उनका सवाल ले लेते हैं।
जी जी
हेलो
हेलो, नमस्कार सर।
जी, नमस्कार, स्वागत है आपका कार्यक्रम में।
जी मैं जी मैं सुनील कुमार बांका बिहार से बोल रहा हूँ सर।
जी सुनील जी, कैसे हैं आप?
और जी मेरा सवाल था ये सर सर जो अभी जो डॉक्टर साहब ने बताया है कि मैंने प्रशिक्षण का जो है जिला के विज्ञान केंद्र से मिलता है, तो वहाँ पे निःशुल्क है या शुल्क देना पड़ता है सर?
कृषि विज्ञान केंद्र से इस तरह की जो प्रशिक्षण की सुविधाएं दी जाती हैं ये निःशुल्क होती हैं। इसमें ये सारी निःशुल्क सेवाएं हैं और यहाँ तक कि जो हमारे जो कृषि विभाग की भी जो प्रशिक्षण की सेवाएं और सुविधाएं हैं वो भी निःशुल्क होती हैं। तो आप अपने कृषि विज्ञान केंद्र से संपर्क साध लें, वो आपको बता देंगे, इसमें कोई पैसा नहीं लगता है। आ, ये इस तरह की प्रशिक्षण ट्रेनिंग की सुविधा समय समय पर दी जाती है, परंतु आपको आवश्यक होगा कि आप उनके संपर्क में रहें और किस समय कौन सी ट्रेनिंग और प्रशिक्षण किस विषय पे हो रहा है उसकी जानकारी लें और अपना नाम पंजीकृत करा दें, ताकि जब भी कोई वो प्रशिक्षण जिस विषय पे आप प्रशिक्षण पाना चाहते हैं आपको वो, वो सूचना समय पर दे दें और आप उसमें प्रशिक्षण में भाग ले लें।
जी जी डॉक्टर साहब, बहुत अच्छा कार्यक्रम चल रहा है, फिर भी मैं अपने श्रोता मित्रों को ये बता दूं कि आज भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान द्वारा प्रदत्त प्रचार एवं प्रशिक्षण सुविधाओं पर हम बात कर रहे हैं और आप भी हमारे कार्यक्रम से अगर जुड़ना चाहते हैं तो देर ना लगाएं।
जी
अभी भी हमारे पास सात से आठ मिनट का समय बाकी है। दो तीन चार दो एक छह शून्य आठ हमारा टेलीफोन नंबर है। इसके साथ एक और साथी नंबर भी है दो तीन चार दो एक शून्य आठ एक शून्य एक एक जरूर लगाएं अगर आप दिल्ली से बाहर के श्रोता हैं। इसके अलावा हमारा व्हाट्सएप नंबर भी है nine eight six double eight छः six eight seven five three. मैं दोबारा बता दूं नौ आठ छः आठ आठ छः आठ सात पाँच तीन। इस पे भी आप अपने प्रश्न या प्रतिक्रिया हमसे पूछ सकते हैं, हमें बता सकते हैं। रजनी, कार्यक्रम में अब समय हो चला है कि हम एक छोटा सा अंतराल लें।
जी बिल्कुल।
हर जोखिम से निकल कर फसल आए, सुरक्षित हो जाए।
संकट के समय प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना किसानों के लिए वरदान है।
अब सूखा पड़े या बाढ़ आ जाए, कोई डर नहीं।
अब ओले पड़े या कीट पतंगे फसल खा जाए, कोई फिक्र नहीं,
क्योंकि हमने लिया है प्रधानमंत्री फसल बीमा।
बुआई से फसल कटाई तक हर जोखिम का दावा, न्यूनतम प्रीमियम पर अधिकतम भुगतान का वादा।
योजना से हर साल जुड़ रहे हैं पाँच करोड़ से ज्यादा किसान। अब आपकी है बारी।
नजदीकी कृषि कार्यालय, सहकारी समिति, बैंक शाखा, अधिकृत बीमा कंपनी या जन सेवा केंद्र में स्वेच्छा से करा सकते हैं पंजीकरण।
फसल बीमा पोर्टल या फसल बीमा ऐप द्वारा भी कराया जा सकता है पंजीकरण।
प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, आपकी फसलों का संपूर्ण सुरक्षा कवच। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय।
कार्यक्रम में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है और हम बात कर रहे थे डॉक्टर डॉक्टर नफ़ीस अहमद साहब से। डॉक्टर साहब, अभी एक और प्रश्न जो कौन रहा है दिमाग में वो ये है कि जब हम प्रशिक्षण की बात करते हैं, ट्रेनिंग की बात करते हैं, तो यहाँ डिजिटल माध्यम का भी जिक्र होना लाजमी है, स्वाभाविक है। तो किस किस तरह के डिजिटल डिजिटल मोड पर हम प्रचार या प्रशिक्षण की बात कर सकते हैं और किस तरह से ये दूरगामी हो सकती हैं, फायदा पहुंचा सकती हैं हमारे किसान मित्रों को?
जी हाँ, ये हमारा जो आज के समय की आवश्यकता है कि हम जो डिजिटल माध्यम का उपयोग बढ़ता जा रहा है और ये एक बड़ा ही आसान और बड़ा तीव्र गति से पहुंचने वाला एक माध्यम है।
जी जी।
आ, तो मैं ये बताना चाहूँगा कि पूसा संस्थान का में ये हमारा एक पूसा समाचार करके यूट्यूब चैनल है, तो जो कि प्रत्येक सप्ताह के शनिवार के दिन ये इसको नया अंक जो है प्रसारित किया जाता है।
हम्म
तो आ, हम सभी किसान भाई बहनों को अवगत कराना चाहेंगे कि वो कोई सा भी जो स्मार्टफोन होता है उस पे वो ये इस पूसा समाचार यदि डालेंगे तो ये यूट्यूब चैनल जो है उसको डाउनलोड कर सकते हैं।
जी। अच्छा। अच्छा।
और वो हर एक सप्ताह शनिवार के दिन नया अंक आता है जिसपे सम कृषि से जुड़ी समस्याओं, समसामयिक विषयों पे चर्चा होती है, उस पे जानकारी दी जाती है।
जी।
अनेक कृषि से संबंधित जो है उच्च तकनीकों, उन्नत तकनीकों के बारे में जानकारी होती है।
हम्म
तो इसको यदि किसान भाई इसको सब्सक्राइब करते रहेंगे, सुनते रहेंगे तो उन्हें इसका लाभ पहुंचेगा।
हम्म
साथ में मैं ये बताना चाहूँगा कि पूसा संस्थान की जो वेबसाइट है, जो उस पर यदि जाकर के हमारी अनेक पत्र पत्रिकाएं वो सारी जो है ऑनलाइन भी उपलब्ध रहती हैं।
जी। जी।
उन जैसे उसमें हमने प्रसार दूत के बारे में बताया और साथ में अनेक दूसरी किसान उपयोगी पत्र पत्रिकाएं हैं, तो उनको वहां से भी वो देख सकते हैं।
जी।
आज का जो समय है वो उसमें ऑनलाइन या डिजिटल जो मोड है, माध्यम है, वो बहुत ही आवश्यक हो गया है।
जी जी।
तो इन चीज़ों को देखते हुए जो है हमारे जो वेबसाइट है या हमारा जो हमारे पूसा संस्थान द्वारा निकाला जा रहा पूसा समाचार यूट्यूब चैनल है, इसको सब्सक्राइब करके वो जो है लाभ इसका ले सकते हैं।
जी जी।
जी
और और खास करके आजकल तो गांव में भी ये सब बहुत ही आम बात हो गई है, मोबाइल वगैरह, तो ये बहुत ही आसान तरीका है सच में डॉक्टर साहब खेती से संबंधित सारी जानकारियां लेने का।
जी जी जी।
तो एक और कॉलर हमारे साथ।
एक श्रोता मित्र जुड़े हैं हमारे साथ, जल्दी से इनका कॉल ले लेते हैं।
जी
हेलो।
हाँ नमस्कार जी।
आपका स्वागत है, नमस्कार। जल्दी से अपना सवाल पूछेगा क्योंकि समय बहुत सीमित है अब हमारे पास।
हाँ जी सर, रामपाल सुरेती बोल रहा हूँ जी मैं, रामपाल सुरेती।
जी रामपाल जी, स्वागत है आपका एक बार फिर से।
हाँ सर जी, पूछ रहा था मैं कि ये पोली हाउस का प्रशिक्षण कहाँ लें और ये जो ना मिनिमम कितनी जगह में लग सकता है, मिनिमम क्या कॉस्ट हो सकती है जी? अगर बहुत कॉस्टली है तो हर एक किसान नहीं लगा सकता इसको।
जी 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 डॉक्टर साहब, इसमें क्या जवाब?
और क्या गवर्नमेंट भी कोई सहायता देती है क्या इसमें?
आ, इसके बारे में जो संरक्षित खेती जो है, ये एक विषय है जिस पे किसानों के लिए बहुत उपयोगी है आज के समय में। इस इसकी पूरी जानकारी के लिए मैं एक ऐसा चाहूँगा कि आप जो है कृषि विज्ञान केंद्र जो आपके ज़िले में होंगे उनके द्वारा ये इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं कि इसका प्रशिक्षण कहाँ होता है, क्योंकि इसके ये प्रशिक्षण हर हर जगह पे नहीं दिया जाता।
जी जी
कुछ कृषि विज्ञान केंद्र भी इसका प्रशिक्षण देते हैं, पूसा संस्थान द्वारा भी इसके बारे में पर किसानों को प्रशिक्षित समय समय पे किया जाता है।
जी जी
जी
इसके लिए आप पूसा संस्थान के जो टोल फ्री नंबर पे जो है एक आठ शून्य शून्य एक एक आठ नौ आठ नौ पे भी संपर्क साध सकते हैं,
जी
जी
ताकि आपको पूरी जानकारी इसके बारे में दी जाए कि प्रशिक्षण इसका कहाँ पे हो सकता है।
हम्म
और वो जो प्रशिक्षण ये अच्छा रहता है कि जब आप प्रशिक्षण में भाग लेंगे, प्रशिक्षित हो जाएंगे, तो कितने एरिए में लगाने से आपको कम से कम कितना एरिया लगेगा।
जी
सब्सिडी तो होती है, ये राज्य सरकारों द्वारा सब्सिडी दी जाती है, परंतु ये जब प्रशिक्षण के दौरान आपको ये पूरी जानकारी सही से उपलब्ध कराई जाएगी
जी
जी
कि कितने एरिए में लगाएं और कितनी सब्सिडी मिलेगी, इसका सारा ब्यौरा वहां से आपको मिल जाएगा।
हम्म उम्मीद करते हैं कि सुरती साहब को उनके प्रश्नों का उत्तर मिल गया होगा।
धन्यवाद।
डॉक्टर साहब, क्योंकि समय बहुत तेज रफ्तार के साथ हमेशा की तरह इस बार भी भाग रहा है और बहुत थोड़ा सा हमारे पास समय, एक संदेश के तौर पर आप क्या कहना चाहेंगे? प्रचार और प्रशिक्षण माध्यमों का किस रफ्तार के साथ हमारे किसान या बागवानी से जुड़े मित्र इस्तेमाल कर सकते हैं? किसी भी तरह की अगर कोई जटिलता उनके सामने आती है तो एक लाइन में आप क्या बताना चाहेंगे उन्हें?
देखिए, आज के टाइम में सारी तरह की सूचनाएं पाना इतना आसान हो गया है, इसकी समझ हम सबको है, क्योंकि किसान भाई ये समझे होंगे कि सभी के पास स्मार्टफोन होता है और
बिल्कुल
बिल्कुल।
व्हाट्सएप सभी के पास होता है, इससे बढ़िया कोई नहीं।
जी जी
हम लोगों ने इतने सारे ग्रुप किसानों के बनाए हुए हैं और किसान अपनी कोई भी समस्या होता है उस पर व्हाट्सएप पे न सिर्फ वो अपनी बात लिख सकता है, बल्कि वो पिक्चर भी अपने खेत की और फसलों की, अनेक बीमारियों, बीमार से ग्रसित पौधों की पिक्चर भेज देता है, जिससे कि उनको तुरंत से उसका हल मिल जाता है।
जी
डॉक्टर साहब, बहुत ही उम्दा जानकारी आपसे मिली और आज कॉल्स भी हमारे पास अच्छी खासी तादाद में आए।
तो।
आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। फिलहाल रजत और रजनी को दीजिए कार्यक्रम संपन्न करने की अनुमति।
नमस्कार।
नमस्कार।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक थे कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।